तो फ्रेंड्स, चलिए आज हम बनाने वाले हैं Kathiyawadi स्टाइल bhareli dungri nu shaak। इसे आप बाजरे की रोटी के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा मस्त लगता है। विंटर सीज़न में तो ज़रूर इसे बनाना चाहिए। तो चलिए बनाते हैं Kathiyawadi स्टाइल bhareli dungri nu shaak। तो इसके लिए सबसे पहले एक मसाला हमें तैयार करना है, जिसके लिए लहसुन लेना है, अदरक लेना है और हरी मिर्ची लेनी है। तो जब भी काठियावाड़ी स्टाइल बनाते हैं तो लहसुन हमें अच्छी क्वांटिटी में लेना है, तभी जाके वो बढ़िया सा टेस्ट आएगा। फिर इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच जितनी मूंगफली, नमक डाल देंगे और लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। और अभी इसे हमें कूट लेना है। तो इसे हमें थोड़ा सा दरदरा कूटना है। तो ये जो प्रोसेस है ये आप मिक्सी में भी कर सकते हैं, लेकिन ट्रेडिशनली इसे इस तरह से कूट के बनाया जाता है। तो चलिए इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अभी इस मसाले में हमें डाल देना है धनिया जीरा पाउडर एक से दो बड़ा चम्मच। फिर इसमें हम डाल देंगे हल्दी थोड़ी सी। गरम मसाला इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच जितना। और इसके साथ मैंने इसमें डाल दिया है भुने चने का पाउडर, जो दालिया आता है वो है ये। तो कच्चा बेसन यूज़ नहीं करना है, अगर दालिया नहीं है तो आप थोड़ा सा बेसन को रोस्ट कर लें, फिर इसमें आप ऐड करें। तो दो चम्मच जितना भुने चने का पाउडर डाल दिया है। तेल डाला है दो चम्मच जितना। और इसके साथ इसमें मैंने डाल दिया है खूब सारा हरा धनिया। चीज़ों को अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा एकदम स्वादिष्ट सा मसाला जो है वो बनके तैयार है। तो आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी मिला सकते हो। तो चलिए अभी आता है इसका मेन इंग्रेडिएंट डुंगड़ी यानी कि प्याज। तो यहाँ पे हमें जो बेबी अनियन आते हैं, छोटे वाले प्याज आते हैं, वो लेने हैं। विंटर सीज़न में बहुत मस्त मिलते हैं ये बेबी अनियंस। और इसमें इस तरह से हमें क्रॉस लगा लेना है। तो ये जो बेबी अनियन है, इसका जो कुकिंग टाइम है वो थोड़ा कम रहता है, इसलिए हमें ये वाले जो प्याज आते हैं वो लेने हैं। और ये जहाँ पे कट लगाया है उसमें हम ये जो टेस्टी सा मसाला हमने बनाया है उसे हम भर लेंगे। और जो कट है वो पूरी तरह से नहीं लगाना है, थोड़ा सा ही कट लगाना है, वरना जो प्याज है वो टूट सकता है। तो चलिए सारे जितने भी प्याज है उसमें हमने अच्छे से मसाला स्टफ़ कर लिया है और थोड़ा सा मसाला हमें बचा के भी रखना है जो हमें आगे काम आने वाला है। तो चलिए अभी कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तो क्योंकि काठियावाड़ी स्टाइल बन रहा है हमारी सब्ज़ी, तो तेल भी हमें ज़्यादा यूज़ करना है, लेकिन वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे राई, जीरा और हींग। और जब राई, जीरा और हींग चटक जाएंगे इसमें हम डाल देंगे हमारा ये टेस्टी सा मसाला। फ्लेम हमें लो रखना है। लो फ्लेम पे इसे हम एक मिनट के लिए भुन लेंगे। तो चलिए जो मसाले हैं ये अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अभी दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, मिक्सी में क्रश करके इसमें हम ऐड करेंगे।
तो चलिए अभी इसमें हम डाल देंगे नमक, हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर। तो चलिए अभी ये जो हमारा बढ़िया सा मसाला है, इसे हमें कुक होने देना है ताकि जो टमाटर है उसका कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो चलिए ढक्कन को बंद करके दो मिनट के लिए इसे पकने देते हैं। तो ये देखिए हमारा जो मसाला है अच्छे से कुक हो चुका है, उसके ऊपर एक शाइन आ चुकी है, तेल उसने रिलीज़ कर दिया है। इस स्टेज पे हमें इसमें पानी ऐड करना है। एक से डेढ़ ग्लास जितना पानी जाएगा इसमें। और जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तो हम अपने ये जो स्टफ़ किए हुए प्याज है वो ऐड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये काठियावाड़ी स्टाइल रेसिपी पसंद आ रही है तो जल्दी से नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस कर लीजिए। वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करना ना भूलिएगा। कमेंट में यमी टाइप ज़रूर करिएगा ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और ऐसी यमी रेसिपी के लिए जल्दी से मेरे पेज को भी आप फॉलो कर लीजिए। तो बस अभी ढक्कन को बंद करके सिर्फ 10 मिनट के लिए इसे हमें पकने देना है, क्योंकि छोटे वाले प्याज है तो जल्दी से कुक हो जाते हैं ये। तो यहाँ पे हमारा ये Kathiyawadi स्टाइल bhareli dungri nu shaak बन के तैयार है।
तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करना। रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और फॉलो करना ना भूलिएगा। तो हम जल्द मिलेंगे ऐसी यमी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।